हेलो my dear students, मैं आप सभी का अपने चैनल में तहे दिल से स्वागत करती हूँ। ये वीडियो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ MOTOR CAR PERQUISITE के बारे में। इससे पहली जो लास्ट टू वीडियोस थी उनमें मैंने बात करी है rent free accommodation perquisite and interest free और कंसेशनल लोन PERQUISITE। तो ये दो परक्विजिट्स मैंने बहुत इंपॉर्टेंट कवर किए थे। तो आज की वीडियो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं MOTOR CAR PERQUISITE के बारे में। मोटर कार का PERQUISITE बहुत बच्चों को बहुत मुश्किल लगता है, because इसकी प्रेजेंटेशन सभी इनकम टैक्स की बुक्स में बहुत डिफिकल्ट तरीके से दी गई होती है। लेकिन आज जैसे मैं आपको कराऊंगी, ये आपको इसकी एक्सप्लेनेशन, इसकी ट्रीटमेंट आपको कभी भी भूलेगी नहीं। सो, आपको क्या देखना है जब आपके क्वेश्चन में MOTOR CAR PERQUISITE के बारे में जिक्र है, you first of all need to look out how the motor car is owned, whether it is owned by the employer और it is owned by the employee, and whether it is actually motor car और सम अदर ऑटोमोटिव। क्या वो मोटर कार ही है या कोई और सा ऑटोमोटिव है। तो हम अभी फिलहाल बात कर रहे हैं अगर ओनरशिप एम्प्लॉयर की ही है, अगर मोटर कार एम्प्लॉयर की ही है, मतलब कि जो मोटर कार एम्प्लॉय को दी गई है वो गाड़ी उसके बॉस की है। हम इसमें फर्दर तीन सिचुएशंस के लिए लुकआउट करेंगे अपने क्वेश्चन में। क्या उस गाड़ी का इस्तेमाल प्योरली ऑफिशियल पर्पसेस के लिए होता है, या क्या properly hundred percent private purposes के लिए होता है, या partly official and partly private. हम एक एक सिचुएशन को पिक करेंगे। अगर गाड़ी एम्प्लॉयर की ही है जो कि एम्प्लॉय को दी गई है, अगर उसका इस्तेमाल सिर्फ ऑफिशियल पर्पसेस के लिए किया जाता है तो इस PERQUISITE की वैल्यू कुछ भी नहीं होगी, निल होगी, it will not be taxable. Then बात करते हैं अगर उसका इस्तेमाल प्राइवेट पर्पसेस के लिए, पर्सनल पर्पसेस, एम्प्लॉय के पर्सनल घरेलू खर्चों के लिए किया जाता है, घरेलू इस्तेमाल में मोटर कार का इस्तेमाल किया जाता है, तो PERQUISITE की वैल्यू क्या होगी। हमें चार इंग्रेडिएंट्स देखने हैं। अगर इनमें से कोई इंग्रेडिएंट्स मेरे क्वेश्चन में मिसिंग है तो हम उसको छोड़ देंगे। सबसे पहला चीज़ है PERQUISITE की वैल्यू बराबर होगी कि एम्प्लॉयर ने अपनी जेब से उस गाड़ी के लिए कितना खर्चा एक्चुअली में किया है। What is the amount of actual expenditure incurred by the employer. इसमें petrol, diesel, repair, maintenance, everything is covered. Then बात आती है ड्राइवर की सैलरी। अगर ड्राइवर की सैलरी है तो हम उसे ऐड करेंगे, अगर ड्राइवर ही नहीं है तो नहीं ऐड करेंगे। Then बात आती है ten percent of the cost of car, क्योंकि एम्प्लॉयर की गाड़ी का वियर एंड टीयर हो रहा है, इस्तेमाल हो रहा है, तो उसका डेप्रिसिएशन हो रहा है और वो डेप्रिसिएशन हमें टेन परसेंट की रेट पर लेना है, ten percent of the cost of car. और अगर इस सुविधा, गाड़ी की सुविधा को प्रोवाइड करने के लिए एक हाथ से गाड़ी दी जा रही है और दूसरे हाथ से एम्प्लॉय से कुछ पैसा रिकवर किया जा रहा है, तो उस अमाउंट रिकवर्ड फ्रॉम एम्प्लॉय को हम माइनस कर देंगे। ये तो एक गोल्डन सा पॉइंट है, ये लगभग सभी PERQUISITE में आता है कि अगर कोई सभी बेनिफिट देने के बाद एम्प्लॉयर दूसरे हाथ से उससे कुछ अमाउंट वापस ले लेता है, कुछ पैसा रिकवर कर लेता है, तो हम PERQUISITE की वैल्यू निकालने के लिए उस अमाउंट को माइनस कर देते हैं। तो मैंने क्या बताया, ऑफिशियल पर्पसेस के लिए है तो वैल्यू निल होगी, अगर purely hundred percent private personal purposes के लिए है तो चार चीज़ों को हमें देखना है, एम्प्लॉयर ने कितना खर्चा किया, प्लस ड्राइवर की कितनी सैलरी है, प्लस गाड़ी की कॉस्ट का ten percent minus any amount if any. ज़रूरी नहीं है क्वेश्चन में आपको दिया हो, अगर कोई अमाउंट एम्प्लॉय से रिकवर किया गया है तो वो ले लेंगे। Then बात आती है थर्ड सिचुएशन की, अगर गाड़ी का इस्तेमाल पार्टली ऑफिशियल और पार्टली प्राइवेट पर्पसेस के लिए किया जाता है, उस केस में अगर running and maintenance is being borne by employer तो ये ट्रीटमेंट करी जाएगी, और अगर रनिंग एंड मेंटेनेंस का खर्चा एम्प्लॉय बेयर करता है अपने प्राइवेट एक्सपेंसेस के लिए तो ट्रीटमेंट अलग है। तो पहले हम बात करते हैं, सिचुएशन है पार्टली ऑफिशियल और पार्टली प्राइवेट पर्पसेस के लिए गाड़ी का इस्तेमाल करा जाता है और रनिंग और मेंटेनेंस का पूरा खर्चा एम्प्लॉयर उठाता है, तो PERQUISITE की वैल्यू होगी अगर गाड़ी की इंजन की क्यूबिक कैपेसिटी 1600 सीसी तक ही है, 1600 या उससे कम है, तो PERQUISITE की वैल्यू होगी 1800 पर मंथ। और अगर गाड़ी की क्यूबिक कैपेसिटी, उसके इंजन की क्यूबिक कैपेसिटी 1600 सीसी से ज़्यादा है तो आपके PERQUISITE की वैल्यू होगी 2400 पर मंथ। इसमें हम 900 पर मंथ ऐड करेंगे अगर ड्राइवर की सुविधा भी एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को दी है। अगर ड्राइवर नहीं है तो आपका आंसर 1800 पर मंथ होगा 1600 सीसी की इंजन वाली कैपेसिटी की गाड़ी तक के लिए। और अगर आपके क्वेश्चन में ड्राइवर नहीं है और गाड़ी की कैप, इंजन की कैपेसिटी 1600 सीसी से ज़्यादा है तो आपका आंसर 2400 पर मंथ होगा। लेकिन अगर ड्राइवर है तो 1600 सीसी तक की गाड़ी के लिए answer is 2700 per month, 1800 plus नौ नौ सौ रुपये ड्राइवर के। और अगर गाड़ी की इंजन की क्यूबिक कैपेसिटी 1600 सीसी से ज़्यादा है तो आपका आंसर होगा 3300 पर मंथ अगर ड्राइवर है, नहीं है तो 2400 पर मंथ। Then बात करते हैं कि अगर ये जो पार्टली ऑफिशियल पार्टली प्राइवेट की मैं बात कर रही हूँ, इसमें जो प्राइवेट पर्पसेस, पर्सनल पर्पसेस के जो रनिंग एंड मेंटेनेंस का खर्चा है वो एम्प्लॉय खुद बियर करता है, उस केस में आपकी PERQUISITE की वैल्यू होगी अगर आपकी गाड़ी की इंजन की क्यूबिक कैपेसिटी 1600 सीसी तक है तो 600 पर मंथ, अगर 1600 सीसी से ज़्यादा है तो 900 पर मंथ। और इस केस में भी अगर ड्राइवर है तो 600 को हम कर देंगे 1500। और अगर हमारे गाड़ी के इंजन की क्यूबिक कैपेसिटी 1600 सीसी से ज़्यादा है प्लस ड्राइवर भी है तो 900 प्लस 900 1800 पर मंथ आपका PERQUISITE की वैल्यू निकल कर आएगी। अब बात करते हैं दूसरी सिचुएशन के बारे में जब गाड़ी एम्प्लॉयर की नहीं बल्कि एम्प्लॉय की खुद की है। तो ये दो सिचुएशन काफ़ी हद तक सेम है। ऑफिशियल पर्पसेस के लिए अगर गाड़ी का इस्तेमाल हो रहा है और खर्चा एम्प्लॉयर दे रहा है तो PERQUISITE की वैल्यू ज़ीरो होगी, निल होगी।
और अगर एम्प्लॉय की खुद की गाड़ी है और उसका इस्तेमाल पर्सनल पर्पसेस के लिए, प्राइवेट पर्पसेस के लिए किया जा रहा है, लेकिन खर्चा एम्प्लॉयर दे रहा है तो PERQUISITE तो है। लेकिन इस सिचुएशन से क्या डिफरेंट है, यहाँ पर हमने 10% ऑफ कॉस्ट ऑफ कार भी लिया था क्योंकि एम्प्लॉयर की गाड़ी की टूट फूट हो रही थी और उस डेप्रिसिएशन को हमने PERQUISITE की वैल्यू में शामिल किया था। तो यहाँ पर एम्प्लॉय की खुद की गाड़ी की टूट फूट हो रही है, उसकी खुद की गाड़ी का वियर एंड टीयर हो रहा है, तो सिर्फ एक ये इंग्रेडिएंट नहीं आएगा, बाकी तीन इंग्रेडिएंट्स वो ही हैं कि एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय की उस गाड़ी के लिए कितना खर्चा इनकर किया, प्लस ड्राइवर की कितनी सैलरी है, माइनस अगर एम्प्लॉय ने एक हाथ से गाड़ी का बेनिफिट रिसीव किया और, और दूसरे हाथ से एम्प्लॉय से पैसे वापस ले लेता है, कुछ अमाउंट रिकवर कर लेता है, तो अगर ऐसा है कि कुछ अमाउंट वापस लिया है तो हम उसे माइनस करेंगे, नहीं है तो माइनस नहीं करेंगे। उस केस में सिर्फ एक्सपेंडिचर जो एम्प्लॉयर ने किया है प्लस ड्राइवर की सैलरी, that's it. But अगर तीनों चीज़ें हैं then this plus this will be, uh, added and the amount recovered from employee will be deducted. Now let's talk about the third situation जहाँ पर गाड़ी का इस्तेमाल थोड़ा सा ऑफिशियल पर्पसेस के लिए और थोड़ा सा प्राइवेट पर्सनल पर्पसेस के लिए किया जाता है और गाड़ी एम्प्लॉय की ही है, तो उस केस में हम क्या करेंगे, एक ही सिचुएशन रहेगी कि कितना खर्चा एम्प्लॉयर ने किया towards official as well as private purposes, कितना खर्चा एम्प्लॉयर ने किया उसमें से हम माइनस करेंगे 1800 पर मंथ। अगर हमारी गाड़ी की क्यूबिक कैपेसिटी 1600 सीसी तक है या उससे कम है, हम माइनस करेंगे 2400 पर मंथ अगर गाड़ी के इंजन की क्यूबिक कैपेसिटी 1600 सीसी से ज़्यादा है। और हम और एक चीज़ भी माइनस करेंगे, अगर ड्राइवर है, ड्राइवर है तो 900 पर मंथ भी माइनस किया जाएगा। कहने का मतलब 2700 पर मंथ लेस करेंगे अगर गाड़ी के इंजन की क्यूबिक कैपेसिटी 1600 सीसी से कम है, और 3300 पर मंथ माइनस करेंगे अगर गाड़ी के इंजन की क्यूबिक कैपेसिटी 1600 सीसी से ज़्यादा है। ऐसा हम सिर्फ तब करेंगे जब ड्राइवर हमारे केस में है, और लेस करेंगे अगर, अगर कोई अमाउंट एम्प्लॉय से भी रिकवर किया गया है फॉर this facility, उसको एक तरफ से खर्चा दिया जा रहा है, तो अगर उससे एक तरफ से खर्चा दिया जा रहा है, दूसरी तरफ से उससे कुछ पैसे वापस ले जा रहे हैं, तो वो पैसे जो वापस ले गए हैं वो माइनस करेंगे अगर ये क्वेश्चन में दिया है, नहीं दिया तो ऑब्वियसली माइनस नहीं करेंगे। एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि अगर ऑफिशियल पर्पसेस पे किया गया खर्चा अगर 1800 और अगर ड्राइवर है तो 2700 से ज़्यादा है, या 2400 अगर गाड़ी बड़े इंजन वाली है, या 3300 अगर ड्राइवर भी है। मेरा कहने का मतलब है कि अगर ऑफिशियल के पर्पसेस के ऊपर खर्चा, अकेले ऑफिशियल ऑफिशियल के ऊपर खर्चा 1800 और 2400 से भी ज़्यादा है, या कह सकूँ 2700 और 3300 से भी ज़्यादा है अगर ड्राइवर है तो, तो उस केस में आपको ऑफिशियल खर्चे को यहाँ से डिडक्ट करना है प्रोवाइडेड आप कुछ डॉक्यूमेंट्स अटैच करेंगे जिसके बारे में मैं अभी थोड़ी देर में बात करने वाली हूँ। तो मैंने आपसे कहा है एक्चुअल एक्सपेंडिचर इनकर्ड में से माइनस करेंगे 1800 पर मंथ या 2400 per month depending upon the engine capacity, या अगर ड्राइवर है तो 2700 पर मंथ और 3300 per month if driver is there, और अमाउंट रिकवर फ्रॉम एम्प्लॉय भी लेस करेंगे अगर एक क्वेश्चन में दिया हुआ है। लेकिन अगर ऑफिशियल ऑफिशियल के ऊपर खर्चा इन सबसे ज़्यादा है डिपेंडिंग अपॉन दी गाड़ी का साइज़, हम वो फिगर चूज़ करेंगे। अगर ऑफिशियल पर्पसेस के ऊपर अकेले ऑफिशियल के ऊपर खर्चा इन सबसे ज़्यादा है तो वो पूरा खर्चा यहाँ से डिडक्शन के रूप में मिलेगा और उसके लिए आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स संभाल कर रखने पड़ते हैं। एम्प्लॉयर को एक लॉग बुक मेंटेन करनी है, मैं उसके बारे में भी बात करूँगी। बिफोर that हम बात करते हैं थर्ड सिचुएशन की, अगर एम्प्लॉय के पास मोटर कार नहीं बल्कि कोई और ऑटोमोटिव है, उस केस में अगर उसका इस्तेमाल ऑफिशियल पर्पसेस के लिए किया जा रहा है तो nothing is taxable, the value of the perquisite is nil. और बात आती है अगर प्राइवेट पार्टली ऑफिशियल या पार्टली प्राइवेट पर्पसेस के लिए किया जा रहा है तो actual expenditure incurred minus 900 per month. और अगर एक हाथ से एम्प्लॉय को बेनिफिट दिया जा रहा है कि ये लोग खर्चा अपनी गाड़ी के लिए जो तुम्हें हम दे रहे हैं और दूसरे हाथ से हम उससे कुछ अमाउंट भी रिकवर कर रहे हैं, तो जो अमाउंट हमने उससे दूसरे हाथ से वापस ले लिया वो उसको बेनिफिट एक तरह से मिला ही नहीं, तो वो हम माइनस कर देंगे। तो ये थे दो situation for other automotive which are not motor car. अब हम बात करते हैं एक लास्ट चीज़ के बारे में जो कि रेलेवेंट है फॉर this official column, और मैंने जो आपको यहाँ पर बताया कि हमें खर्चे को बढ़ा के भी लेस कर सकते हैं प्रोवाइडेड दो डॉक्यूमेंट्स को वो संभाल कर रखे। Number one, employer should maintain the complete details of the journey undertaken for official purposes. हमारा एम्प्लॉयर एक लॉग बुक मेंटेन करेगा जिसमें वो सभी जर्नी का रिकॉर्ड बना के रखेगा जो जो ऑफिशियल पर्पसेस के लिए हमारे एम्प्लॉयज़ ने करी हैं, लाइक किस दिन जर्नी करेगी, what was the date, what was the destination, what was the mileage during the journey and what was the total amount of expenditure incurred during the journey. सारी बातें उस लॉग बुक के अंदर लिखी जाएंगी ताकि हमारा एम्प्लॉई जो है वो फ्यूचर में ऑफिशियल पर्पसेस के लिए मिले गए खर्चे के ऊपर टैक्स ना देता फिरे। और नंबर टू, एक सर्टिफिकेट भी एम्प्लॉय को इश्यू किया जाएगा जिसमें ये लिखा होगा कि ये जो एक्सपेंडिचर इनकर किया गया है ये purely wholly and exclusively official duties की परफॉर्मेंस के लिए ही हमारे एम्प्लॉय ने इस गाड़ी का इस्तेमाल किया है। तो ये दोनों चीज़ों को अगर वो संभाल के रखता है then उस केस में उसकी इस परक्विजिट की वैल्यू जब उसे ऑफिशियल पर्पसेस के लिए गाड़ी मिली है और उसके ऊपर खर्चा किया जा रहा है then nothing is taxable. एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ, अगर गाड़ी का इस्तेमाल हमारे ऑफिस टू होम, गाड़ी का इस्तेमाल ऑफिस टू होम या होम टू ऑफिस के लिए ही किया जाता है then value of perquisite will be nil, nothing is taxable. ये पहली चीज़। दूसरी चीज़, अगर एम्प्लॉयर ने मोर देन वन कार दी हुई है अपने एम्प्लॉय को, मोर देन वन कार, उस केस में हम मानेंगे कि एक गाड़ी का इस्तेमाल पार्टली ऑफिशियल and partly private के लिए किया गया है और जो दूसरी गाड़ी या गाड़ियाँ हैं उनका इस्तेमाल प्राइवेट पर्पसेस के लिए किया जाता है, उस हिसाब से उनकी ट्रीटमेंट करेंगे। अब मैं कौन सी गाड़ी को पार्टली ऑफिशियल पार्टली प्राइवेट मानूं और कौन सी गाड़ी को प्राइवेट पर्पसेस मानूं, मैं दोनों को, सपोज दो गाड़ी हैं ए एंड बी, मैं पहले इसको पार्टली ऑफिशियल और पा-, partly private partly personal purposes और बी को मैं मानूंगी पर्सनल पर्पसेस ओनली। Then ये स्टेप वन है। Then step to में मैं चेंज कर दूंगी, मैं मानूंगी गाड़ी ए का इस्तेमाल सिर्फ पर्सनल के लिए किया जाता है और गाड़ी बी का इस्तेमाल partly official and partly private purposes के लिए किया जाता है। उसके बाद मैं चेक करूंगी PERQUISITE की वैल्यू किससे कम आती है। इसके ऊपर मैं क्वेश्चन भी कराऊंगी, PERQUISITE की वैल्यू किससे कम आती है, जिससे कम आती है, जिस सिचुएशन से, we will choose that. So वो सिचुएशन चूज़ की जाएगी जिससे आपको टैक्स कम देना पड़े, जिससे PERQUISITE की वैल्यू कम आए, टैक्स कम देना पड़े, हम वो सिचुएशन चूज़ करेंगे। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट कि अगर गाड़ी का इस्तेमाल सिर्फ ऑफिस से घर जाना, घर से ऑफिस जाने के लिए किया जाता है तो इस PERQUISITE की वैल्यू निल है। That's it for this video. For better understanding do watch the numerical that I will be doing with you in my next video, upcoming video. Stay connected. Bye for now.